सर नमसकार सर क्याना में आपका उसके बाद में 2010 की बात है मैं यहाँ पर मारे डेरा सचा सोदसे गुरमीत राइम सिंग जी आई हुए थे तो उन से मैंने नाम दिक्षा ली थी जाके और उसी के साथ साथ मैं लगब लगए सौवार के बर्थ करता था गुर्मित रामराहिम सिंग से जो भक्ती साओना आप ने की वो कितने साल तक की? उनके त्वरादीगी साओना को आपने छोड़ा क्यूं? क्यूं आप संतरांपाल जी महाराजे के सन्डे मैं आ गए? जी ये थोड़ी सी लंबी काणी है कि मैं विस्तार से बताना चाहूंगा इसमें जब मैंने संत्रामपाल जी महराज के बारे में सुना तो उन से पहले किया है कि मेरे मोसी जी के लड़के थे उन्होंने नाम दिख्षा संत्रामपाल जी महराज से लेर की थी तो उनके बारे में मेरेको मेरे ममी जी ने बताया भी वो आपके बाईी ने वो वहाँ से नाम लिया है और वो अर्याना से कोई संत्थ। और वह तो किसी के, मतलब पेर नहीं छूते हैं, नै किसी के सिर पेज़ रखते हैं, नै कोई देवीदेवधा को मानती हैं, ऐसे करके तो उसके बारे में मैंने अपने पापा से पुचा, dominance हैं वैसे ही घर में, बेठत हैं सारे चाचाजी और सारे बेठत हैं, तो उनके बारे में पूछा भी ये क्या सिस्टम है वो किसी देवलतां को नहीं मानते हैं वो तो कहते हैं भी ये किसी मतलब सबसे उपर हैं बगवान तो को यह हो रहे हैं ये ब्रमा विश्नु महिस है जो ये अपने को मोक्स नहीं करवा सकते हैं ऐसा कुछ बताया था उन्हो मरे बुजूर्ग हो आपको सारा अन्व्व है आप बताओ मेरे के तो उन्होंने उनका पक्स मतलब उन्होंने पहले ग्यान का पष्ट मढद बढ़ ली थी मेरे बापाजी ने उनको बताया कि बहीं उनकी बात से हैं Ministr पUD हूए तो संत रामपाल जी माराजी ने जो आपको ग्यान दिया और गुर्मित रामरेम सिंग जी जो इतने सालों से आध्यात्मी ग्यान दे रहे हैं उस ग्यान में आपको क्या अंतर नजर आता है जी मेरे को सबसे बड़ा अंतर तो यही है कि परमात्मा की पहचान होगी बही मनुश्य जीवन जो अपने को मिला है ये किसलिए मिला है किस से आपको परमात्मा के पहचान हुई? गुर्मित राम रहीम सिंग जी या संत्रामपाल जी महराज जी से? जी मेरे को संत्रामपाल जी महराज की सरण में आने से घ्यान हुआ कि प्रमात्मा कौन है और संत्रामपाल जी महराज के घ्यान को सुनकर पता लगा कि कभीरी प्रमेसुर हैं जो हम सब जीवों का मौक्स करेंगे और किसी की दूसरे की सरण में जाने से मारा मोक्स नहीं होगा हमारी ये बगती साथ नहीं है अब जो करते हैं जगत के इसाब से जैसे अपने भाईवंदू जो करते हैं वो क्या है कि जो मने में आलिया उन्ही को पूज लिया उन्हीं को पूज लिया संत्रामपाल जी माराजी से जाके नामदिक्सा ले रहे हैं तो जरूर उनके मन में संका रहती है कि आपको वहां से क्या मिल रहा है हमारा आपसे यही प्रस्ना है कि संत्रामपाल जी माराजी से नामदिक्सा लेने के बाद आपको क्या लाब मिले जी मेरे को संत्रामपाल जी महराज के सरण में आने के बाद बहुत से लाब हुए है सबसे पहली बात हो कि जब मैंने 2014 में संत्रामपाल जी महराज की सरण में गया था उसके बाद ही मेरे बड़ी बहीं जो गंगानगर में रहते हैं उनके पास मैं गया हुआ था तो वहां पे वो मतलब अपना गर्मन आ रहे थे तो मैं उनके साथ उपर था, मकान के उपर था तो मिस्त्री के साथ खड़ाता हो जैसे मतलब किसी गलती से मैं मेरा पेर भिशल गया और मैं निचे गिर गया मकान से लगबग 12 फुट की उचाई पे मकान था और निचे उस पे दस फुट डिगी बनी होती डिगी के बीच में दिवार थी, डिगी बरी होई पानी की पहले मेरी कमर सीधी डिगी पे जाके गिरी उसके बाद मैं सीधा निचे पानी के अंदर डूब गया तो मेरे को बाहर पकड़के साथ जो खड़े थे उन्होंने बाहर निकाला उसके बाद तो मेरे को सिर्फ संतरांपाल जी महराज के हलावा मेरे को किसी का ध्यान नहीं गया और मैंने संतरांपाल जी महराज परमात्मा मानकर उन्हीं को अपने ध्यान में लिया और का परमात्मा जो भी हो बस आप ही हो तो उसके बाद सारे के सारे गबरा गए लेकिन मैं तो ठीक था बिल्कुल मेरे कोई दिक्त नहीं हुई और दूसरा लाब मेरे को ये हुआ कि मैं 2016 की बात है मैं अपने घर जा रहा था श्याम को तो श्याम का टाइम था मैं बाईक लेके जा रहा था तो इतनी सपीड से मोटसेंगल मेरे मेरे अंद कर मारे दी मेरे को पहले से ऐसा प्रतीत हुआ भी ये बाई । ए बाई-जो सामने आ रहा है मैं मोटसेंगल तेरे अंदर मारे गा तो मैंने देखा कि वो ही हुआ, वो सिधा लेके आके फुल स्पीड से, मैं आराम से जा रहा था, फुल स्पीड से, इतनी स्पीड से मोट सेंगल मेरे अंदर आया कि मोट सेंगल बिल्कुल तैसनेस हो गया, और मैं जाके सिधा, सिधा जाके दूसरी साइड, जाके साइड में गिर गया कच्छी जगहें पर जहां पर मैं मतलब अपने चारो तरफ देखा मेरे को कहीं खरोंज नहीं हुई है और दूसरे भाई को जो सामने मोट मोट सेंग लेकर आ रहा था उसकी यहां पर फ्रेक्चर हो गया उसका और वहीं बैठ गया और क्या कहला मिले आपको मेरे मम् से और उनको पैट में पत्री थी तो हमने तीन डौक्टरों से चेक करवाया था चेक करवाने के बाद अल्ट्रासांड करवाया और एक दिन तो यह आलत होगी कि हम काम पर थे और खेत में काम कर रहे थे तो घर से फोन आया भी मम्मी जी की आलत ज्यादा खराब हो गी है और जैसे ही हम मतलब फोन आगया भी घर से अब डौक्टर के बास लेकर जाना पड़ेगा उपरेशन करवाना पड़ेगा तो हमने संद्रामपाल जी मराज की सरण में अर्दास लगवाई यह बात होगी है और इसी करने मतलब ममी जी जादा बिमार है तो परमात्मा ने का गबराने की कोई बात नहीं है आप बेफिक रोजव परमात्मा दया करेंगे तो हम सुबह डौक्टर के पास लेके गए राइसेनगर लेके गए अल्ट्रा साउंड करवाया तो अल्ट्रा साउंड कराने के बाद चेक करवाया तो उसमें कोई पथरी विगरा कुछ भी नही और भी बहुत सारी चीजें हैं जो आज भारत का युवा जिनके प्रती अगरसर है लेकिन आप संत्रामपाल जी महराजी से जुड़कर भक्ति में लगे हो तो हम आप से जाना चाहते हैं कि आप उन युवाँ से किस प्रकार से अलग हैं देखिए कि संत्रामपाल जी महराज जो है उनका ग्यान ही ऐसा है अगर जो उसको द्यान से सुन लेगा ना जिसके जिसने द्यान से सुन लिया प्रमात्मा संत्रामपाल जी महराज के ग्यान को समझा है तो वो समझने के बाद में वो इन सब जो दुनिये के विकार हैं जित संद्रामपाल जी मराज केते हैं भी सबी जीव हैं जो प्रमात्मा की संतान हैं और इनमें कोई बेदबाव नहीं है। सर, हम देखते हैं कि समाच का एक बहुत बड़ा तबका नसे में लिप्ट हैं और बहुत सारे लोग हैं जो नसा छोड़ना चाते हैं लेकिन वो चाकर भी नहीं छोड़ पा रहे हैं। सरकारे भी इसके लिए बड़ी बड़ी योजनाई लेकर आती हैं नसा मुक्ति के इंदर भी खोलती हैं जिसके बावजूद भी लोग अपना नसा नहीं छोड़ पाते हैं लेकिन सर, संत्रामपाल जी मराज ये इससा क्या बताते हैं या ऐसी क्या दवाई देते हैं कि जो ये नसा है ये हमारे जीवन का नास कर देगा और संत्रामपाल जी मराज इस नसे से मतलब संत्रामपाल जी मराज के ग्यान से करोडों बाई बंदों ने नसा छोड़ा है और आज संत्रामपाल जी मराज के आप किसी भी सिस्या से कुछ भी आप मतलब जितने भी आप रुप कल्यान करवाएं। जी धन्यवाद। सत्साहिब जी।